अनंतनाग में अबरनात यात्रियों पर बड़ा आतंग के हमला हुआ है इससे जुड़ी हर जानकारी हर अपडेट आपको पहुंचाएंगे बताएंगे किस तरह से पूरा देश घुस्से में है जनता मांग रही है जवाब कड़ी निंदा नहीं कड़ी कारवाई लेकिन आप अपनी जान गवाई आज श्रीनगर के हवाई अड़े पर पूरे राजकिय समान के साथ उन्हें शद्धांचली दी गई जब मुकश्मीर के श्रीनगर हवाई अड़े पर पुलिस के जवान मात में धुन बजा रहे हैं हाथों में बंदूग ठामे पुलिस के जवान अपनी बंदूगों धीरे धीरे उल्टा कर रहे हैं जब मुकश्मीर के राज़ेपाल एनन वोहरा, सीम महबुवा मुफ्ती और डिप्टी सीम सलामी दे रहे हैं जिन लोगों को पूरे राजकिय सम्मान के साथ बिगुल बजाकर और सिर जुकाकर शद्धांजली दी जा रही है वो आतंकवादियों की गोली से शहीद हुए सेना और पुलिस के जवान नहीं है बलकि अनंतनाग में आतंकियों के गोली के शिकार बने अमरनाथ यात्री है शिनगर हवाई अड़े पर कफन में लिम्टे आतंकी हमले में मारे गए साथ शद्धालूं को शहीद सैनिकों की तरह शद्धांजली दी गए राजपाल एननवोरा, सीम महभूबा मुफ्ती और डिप्टी सीम निर्मल सिंग ने एक एकर आतंकी हमले में मारे गए साथ शद्धालूं को शहीद सैनिकों की तरह पूरे राजपे सम्मान के साथ आखरी विदाई दी आखरी विदाई देने के बाद सीम महभूबा मुफ्ती हमले में गायल हुए अमरनात यातियों से मिलने पहुँची तो मृतक के परिजन सीम से लिपट कर फूट फूट कर रोने लगे सीम और डिप्टी सीम ने पीड़ित शद्धालूं को धाड़स बढ़ाया और सभी को एयर फोर्स के विशेश विमान से गुजरात के लिए रवाना किया और आईए अब आपको दिखाते हैं आतंकी गवाही देने वाली ओम ट्रावल्स की उस बस की कहानी जिसमें आतंकी उन्हें हमला किया और साथ श्रद धालूं की जान ले लिए कुजरात के ओम ट्रेवल्स की ये वही बस है जिसमें सवार आमरनात के यात्रियों पर आतंकवादियों ने हमला किया ABP News को जानकारी मिली है कि आतंकवादी लगातार इस बस पर नज़ा रखे हुए थे अब आपको बताते हैं कि कैसे आतंकवादियों ने इस हमले को अंजाम दिया इस बस के दाहिने तरफ से आपको बताते हैं देखिए ये इस बस की बॉड़ी है इसके ओपर शीशे लगे है पहला शीशा ड्राइवर सीट पर लगा है इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पांच शीशे लगे हैं इसमें करीब 56 तीर थियात्री बैठे थे शीशे के सारे बैठे तीर थियात्रियों को सीधे गोली लगी लोग मारने लगे गोली, हम लोग का आँख बंध हो गया बताया जा रहा है कि इस बस का एक टायर पंचर हो क्या था इसी दोरान बस पर रात करीब 8 बच कर 20 मिनट पर आतंग वादियों ने तावर तोड़ गोलियां बरसा दिये ABP News Ground Zero पर मौझूद है ठीक उसी जगाह पर जहां पर यह हमला हुआ था जो आप कांच के टुकल सडक पर देख रहे हैं यही पर हमला हुआ और जो यह गली आप देख रहे हैं बताया जा रहा है कि इसी गली से जो थे हमलावर आए थे और उन्होंने अधाद धुंद फाइरिंग बस के उपर की यह गोलियों के निशान यह देखे आप यह वो दुकान है जो यहां ठीक जो मोकाई वारदात है उसके सामने यह दुकान है जैसे ही बस पर आतंगवादी हमला हुआ बस के ड्राइवर सलीम ने सूजभूच से काम लिया और आतंगवादियों के लगातार फाइरिंग के बावजूद सलीम बस को चलाते रहे और सुरक्षित जगा पर पहुँशने के बाद ही उन्होंने बस को रुका आतंगवादियों की पहली कोशिश्ति की फारिंग करके बस को रोक लिया जाए और फिर तीर थियात्रियों को बंधग बना लिया जाए लेकिन ड्राइवर सलीम ने आतंगवादियों के नापाक मनसूबों को पूरा नहीं होने दिया तो इस बस पर आतंग के हमले के निशान आपने देखे लेकिन यह हमला हुआ कैसे किस तरह से इसे अन्जाम दिया गया आईए वो पूरी कहानी हम सिलसिलवार तरीके तक आप तक पहुंचाते हैं यात्रा से लोट रहे शरद्धालू की बस पर यह हमला हुआ था जब वो यात्रा करके वापस लोट रहे थे साथ शरद्धालू की इसमें मौत हो गई 19 इसमें जखमी हो गए गुजरात के महराश्व के लोग इसके भीतर थे अरंतनाग में 8 बचकर 20 मिनट पर यह हमला हुआ उस वक जब शरद्धालू भगवान शेफ की भक्ती में लीन वापस लोट रहे थे सोनमर्क बालटाल के रास्ते यह बस आ रही थी आपको बता दे लशकर और हिजबुल के आतंकियों ने इस हमले को अंजाम दिया है मरने वाले शरद्धालू में 5 गुजरात के और महराश्ट के दो शरद्धालू बताए जा रहे हैं मारे गए शरद्धालू को राज की इस समान के साथ आज शरद्धांचली दी गई सूरत एरपोर्ट पर घायलों से बाकाइदा मिले है गुजरात के मुखेमंत्री विजरूपानी और अमरनात शाइन बोर्ड ने मरने वालों की परिवार को 5 लाख का और जम्मू कश्मीर सरकार ने 6 लाख रुपे का मुआवजा देने का एलान किया है और पूरा सम्मा इन सभी लोगों को ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे